हेलो दोस्तों, UPSC HINDI के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में मैं निशांत त्रिपाठी आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो हम लोग की करंट अफेयर की क्लास है वो ध्यान देना, वो बेहद इंपॉर्टेंट है। यहाँ से यूपीपीसीएस के मेंस में और प्रीलिम्स में दोनों में क्वेश्चन आ सकते हैं। प्रीलिम्स में तो मेरा मानना है कि बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी चर्चा में रहा है, इसलिए प्रीलिम्स में तो 110 फीसदी चांस है कि आपके पेपर में क्वेश्चन बन के आएगा। हालांकि कुछ पॉइंट्स इसके मेंस के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग वीडियो को अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। ध्यान देंगे कि अभी रिसेंट में क्या हुआ है कि भारत में चीतों का पुनर्वास कराया गया है, ठीक है। तो अगर मैं एक हेडिंग ही डाल दूं, ठीक है, भारत में चीतों का पुनर्वास, ठीक है, भारत में चीतों का पुनर्वास। पुनर्वास का मतलब ये होता है कि उनका जो आवास था उसमें इनकी दोबारा आवागमन हुआ है, उनका उसमें उनका क्या है, दोबारा आवागमन हुआ है। ध्यान देंगे दोस्त कि एक्चुअली जो चीते हैं, ठीक है, ये बेसिकली क्या है कि इसकी दो प्रजातियां हैं, एक को हम लोग कहते हैं एशियाटिक और दूसरे को हम लोग कहते हैं अफ्रीकी। तो ध्यान देना है, नॉर्मली इस वक्त जो चीते पाए जाते हैं, ठीक है, वो दो चीते हैं, उनमें से एक को कहते हैं हम लोग अफ्रीकी चीते, ठीक है, उनमें से एक को हम लोग कहते हैं अफ्रीकी चीते और दूसरे को हम लोग कहते हैं एशियाटिक चीते, एशियाटिक चीते, ठीक है। ध्यान देना, जो ये एशियाटिक चीते थे ये भारत में क्या है, ध्यान देना है, 1952 में ही इसको विलुप्त घोषित कर दिया गया है भारत सरकार के द्वारा। एशियाटिक चीते को, ठीक है, भारत में पाए जाते थे ये, इनको 1952 में, वर्ष उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी भारत सरकार ने क्या कर दिया, इनको विलुप्त घोषित कर दिया, ध्यान देना है, यानी इनको एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया है, ध्यान देना है, विलुप्त घोषित कर दिया है, ठीक है, 1952 में विलुप्त घोषित कर दिया है। एक्चुअली 1947 में अंतिम बार भारत में एशियाटिक चीते देखे गए थे। भारत में जो चीते पाए जाते थे वो एशियाटिक चीते, बेसिकली आप ध्यान देना कि जो आपका पर्वतीय बेल्ट है उन बेल्ट्स को छोड़ के नॉर्मली संपूर्ण भारत में आपके चीते पाए जाते थे। 1947 में इनको लास्ट टाइम आपके छत्तीसगढ़ में देखा गया है, ध्यान देना है, छत्तीसगढ़ में देखा गया है। छत्तीसगढ़ का जो कोरिया जिला है वो कभी कभी कोरिया रियासत हुआ करती थी, ध्यान देना है। 1947 में आज जो छत्तीसगढ़ का आपका कोरिया जिला है वो कभी कोरिया रियासत हुआ करती थी, कोरिया रियासत हुआ करती थी, ठीक है। इसी कोरिया रियासत के एक महाराजा थे, उनका नाम है, ध्यान देना, महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव, ठीक है, इनका नाम है आपका महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव, बहुत लंबा नाम है, इस चीज को ध्यान देना है, प्रताप सिंह देव। अब हुआ क्या, ध्यान देना है कि इन्होंने क्या किया था कि तीन चीतों को, तीन चीतों को बेसिकली मौत के घाट उतार दिया था, यानी तीन चीतों का उन्होंने शिकार किया था, ठीक है। एक्चुअली शिकार करने का रीजन यहाँ पे इंजॉयमेंट या एंटरटेनमेंट नहीं माना जाता है, माना जाता है कि चीते क्या है कि इनके रियासत के कई लोगों पर अटैक कर दिए थे 1947 में, और इसलिए इनको इनको शिकार करना पड़ा, इनको मारना पड़ा। इसके बाद से भारत में ऐसा माना जाता है कभी चीते दिखे नहीं, इसी के लिए माना जाता है कि जिन चीतों का महाराजा रामानुज, ठीक है, प्रताप सिंह देव ने, ठीक है, और शिकार किया था, वो भारत में क्या थे, अंतिम चीते थे। वो भारत में क्या है बेसिकली अंतिम चीते रहोगे, ठीक है। इसके बाद से 1970 के दशक से ध्यान देंगे, 1970, 1970 के दशक से क्या है, भारत ने एफर्ट स्टार्ट कर दिया। 1970 यानी 1970 के दशक से हमने क्या किया, एफर्ट करना, दशक से हमने प्रयास करना शुरू कर दिया ताकि यहां से प्रयास स्टार्ट किया ताकि भारत में फिर से चीतों का क्या किया जाए, पुनर्वास कराया जाए, यानी भारत में चीते फिर से पुनर्वास किया जाए। क्योंकि चीते भारत की ऐतिहासिक, ध्यान देना है, भारत क्या है, चीतों का ऐतिहासिक आवास रहा है, भारत में वो पाए जाते थे, लेकिन क्यों विलुप्त हो गए, तो जो इनका प्राकृतिक वास था उसको नष्ट कर दिया गया, ठीक है, शिकार को बढ़ावा मिला, तो शिकार एवं प्राकृतिक आवास के विनष्ट के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, चीते समयबद्ध तरीके से आपके 1947 होते होते क्या है, इधर अंग्रेज भारत से जाते हैं और इधर चीते भी भारत से निकल जाते हैं। अब ध्यान देना है कि आपको जो आपके पास जो एशियाटिक चीते थे, अब इनकी संख्या वैसे भी बहुत कम है, इनकी संख्या अब क्या है, वैसे भी बहुत कम है। अब एशियाटिक चीते आपके केवल ईस्टर्न, ध्यान देना है, केवल आपके ईस्टर्न ईरान में पाए जाते हैं। कहां पाए जाते हैं? केवल आपके ईस्टर्न ईरान में पाए जाते हैं। ईस्टर्न ईरान में भी इन चीतों की जो संख्या है वो अराउंड 50 है, यानी लगभग 50 के करीब में क्या है, ईस्टर्न ईरान में आपके एशियाटिक चीते पाए जाते हैं। यानी एशियाटिक चीते की संख्या कितनी है, एशियाटिक चीतों की संख्या क्या है कि लगभग 50 है। एशियाटिक चीतों की संख्या चूंकि लगभग 50 है, यही रीजन है कि एशियाटिक चीतों को क्रिटिकली, ठीक है, ध्यान देना है, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड घोषित किया गया है, ठीक है, ध्यान देना है, एशियाटिक चीतों को क्या बोला गया है, एशियाटिक चीतों को क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोला गया। तो मैं बता दूं आपको कि भारत में जो चीते हैं, यानी अभी भी जो एशियाटिक चीते हैं, तो इस जो एशियाटिक चीते हैं उनको क्या किया गया है, उनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोला गया। तो मैं यहाँ पे एक चीज, एक फैक्ट आपको लिख दूं, ध्यान देना है कि जो आपके एशियाटिक चीते हैं, ठीक है, ये क्या है, ये इस वक्त वर्ल्ड क्या है, इनकी आईयूसीएन स्टेटस क्या है, तो इनका आईयूसीएन स्टेटस है, स्टेटस है critically endangered, critically endangered, endangered, critically endangered. Critically endangered का मतलब हो गया आपका गंभीर रूप से संकटग्रस्त, गंभीर रूप से संकटग्रस्त।
संकटग्रस्त। क्लियर बात, गंभीर रूप से संकटग्रस्त। अच्छा, एक होमवर्क ले लो दोस्त, यहीं से एक होमवर्क आप लोग ले लो। आप लोग बताओ कि cheetah का वैज्ञानिक नाम क्या है। होमवर्क आपको लेना है और वो होमवर्क क्या है आपको बताना है, cheetah का वैज्ञानिक नाम, cheetah का वैज्ञानिक नाम। आपको cheetah का वैज्ञानिक नाम बताना है, ठीक है, cheetah का वैज्ञानिक नाम, ये होमवर्क दे दिया मैंने। अच्छा दोस्त ध्यान देना कि जब एशियाटिक cheetah क्यों आपको क्रिटिकल इंडेंजर्ड रखा गया है, क्योंकि ये पूरे ईरान के एक छोटे से बेल्ट में, केवल पूर्वी ईरान में पाए जाते हैं और उनकी भी संख्या क्या है, पचास से कम है, ठीक है, पचास से क्या है, कम है। अब एक चीज ये सारी फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, लेकिन भारत में जो, जो वर्ल्ड में जो एशियाटिक चीते हैं, ध्यान देना है, वर्ल्ड में जो एशियाटिक चीते हैं, क्योंकि पहली बात ध्यान देना है कि टोटल जब आईयूसीएन ने चीतों को काउंट किया तो आईयूसीएन के अकॉर्डिंग, आईयूसीएन के अकॉर्डिंग वर्ल्ड में चीतों की संख्या कितनी है, वर्ल्ड में चीतों की संख्या सिक्स फाइव वन सेवन है, ठीक है। इतने cheetah क्या है, इतने cheetah आपके क्या है बेसिकली आपके वर्ल्ड में मौजूद है, इतने cheetah आपके वर्ल्ड में है, ठीक है, ठीक है, इस चीज को ध्यान देंगे। तो चूंकि आपके इतने cheetah क्या है कि वर्ल्ड में मौजूद है, अब एक चीज ध्यान देना है, ठीक है, ओह, एक सेकंड थोड़ा टाइम दे देंगे मुझे, ठीक है। फोन बज रहा था वो काफी डिस्टर्ब करता तो उसको बंद करना जरूरी था, ठीक है, ध्यान देना। अब देखिए सिक्स फाइव वन सेवन cheetah क्या है आपकी मौजूद है, इसमें से आपके cheetah में पचास के हो गए, पचास तो आपके एशियाटिक हो गए, यानी बचे चीते किसके हो गए, तो बचे चीते आपके अफ्रीकी हो गए। अफ्रीका में भी जो मेनली आपके चीते पाए जाते हैं, ध्यान देना है, उनकी सर्वाधिक संख्या जो आपकी पाई जाती है, तो इनकी सर्वाधिक संख्या आपकी नामीबिया में पाई जाती है। सर्वाधिक संख्या आपकी कहाँ पाई जाती है, इसकी सर्वाधिक संख्या नामीबिया में पाई जाती है। नामीबिया के बाद इनकी सर्वाधिक संख्या आपकी साउथ अफ्रीका में पाई जाती है, ठीक है। नामीबिया के बाद इनकी जो सर्वाधिक संख्या है वो आपको साउथ अफ्रीका जो एशिया है वहां देखने को, अफ्रीका जो है वहां देखने को मिलती है। इसके बाद से जो इनकी अगली संख्या है वो आपको बोत्सवाना में देखने को मिलती है, बोत्सवाना में। तो जो मेनली ध्यान देना है, जो मैक्सिमम आपके चीते हैं वो कहाँ देखने को मिलते हैं, मैक्सिमम नंबर इनका आपका है नामीबिया में, ठीक है। जो अफ्रीकी चीते हैं उनकी मैक्सिमम डिजिट कहाँ पे है, वो अफ्रीका में है, सॉरी नामीबिया में है। नामीबिया में होने के कारण मैक्सिमम नंबर ऑफ cheetah नामीबिया में होने के कारण, ठीक है, नामीबिया को हम लोग क्या कहते हैं, नामीबिया को हम लोग कहते हैं जो cheetah capital of the world. क्या कहते हैं, the cheetah capital of the world, the cheetah capital of the world, यानी cheetah की राजधानी इसको कहते हैं, ध्यान देना है, the cheetah capital of the world.
Capital of the world, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम संख्या आपकी नामीबिया से पाई जाती है। अच्छा, आप एक चीज समझिए, हम लोग क्या है, जब 1917 से एफर्ट करना स्टार्ट किए तो पहले हमने क्या सोचा कि भैया हमारे यहाँ जो चीते हैं ना, जब हम लोगों ने प्रोजेक्ट cheetah स्टार्ट किया, चलिए मैं मान लूँ नाइन, जब हम लोगों ने क्या किया बेसिकली, हालांकि प्रोजेक्ट cheetah हम लोग दो, 2009 से स्टार्ट करते हैं, लेकिन cheetah को भारत में पुनर्स्थापना कराने की जब हम लोग एफर्ट किए हैं, वो एफर्ट हम लोग टू थाउजेंड, टू थाउजेंड 1917 से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। 1917 में हमारा प्लान क्या था, 1917 के दशक में हम ईरान को क्या करते हैं, एशियाटिक टाइगर्स देते हैं, ठीक है। ईरान को हम लोग क्या करते हैं कि एशियाटिक टाइगर देते हैं और बदले में ईरान से एशियाटिक cheetah मंगा लेते हैं, ठीक है, एशियाटिक cheetah मंगा लेते हैं। लेकिन एशियाटिक cheetah भारत क्यों नहीं आए हैं, क्यों अफ्रीकी cheetah हैं, इसके रीजन है, ठीक है। भारत में क्यों एशियाटिक cheetah की जगह भारत में अफ्रीकन cheetah क्यों लाए गए, इसके पीछे के रीजन है अफ्रीकी चीतों का चुनाव। तो मैं, मैं यहां पे लिख रहा हूं वाई, ठीक है, वाई अफ्रीकन, African cheetah, ठीक है। क्यों अफ्रीकन cheetah का चयन किया गया? तो एक cheetah का, अफ्रीकन cheetah का चयन करने का रीजन एक, एक तो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है। अफ्रीकन cheetah के चयन करने का एक जो रीजन है वो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ध्यान देना है। पहला रीजन क्या है, मैंने बताया कि जो एशियाटिक cheetah है वो क्या है, एशियाटिक cheetah जो है आपके, एशियाटिक cheetah जो है, ध्यान देना है, ये क्या है, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये क्या है, ये आपकी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। आप सोचिए, क्रिटिकली इंडेंजर्ड जो स्पीसीज है, जो गंभीर रूप से संकटग्रस्त स्पीसीज है, उसको भारत लाया जाना क्या उचित था? तो पता चलता कि पता चला कि भारत में क्या हो कि वो सर्वाइव ना कर पाए। एक तो वैसे इनकी संख्या 50 के करीब में है, 10-20 बुला लो वो भी ना बचे। तो एक तो क्या है कि इनकी संख्या कम थी, क्रिटिकली इंडेंजर्ड थे, यही कारण है कि अगर ऐसे स्पीसीज को, इस उपजाति को, cheetah की इस, हम लोग कह सकते हैं कि सब स्पीसीज को भारत लाने में मेनली समस्या क्या थी कि इसके पॉजिटिव इंपैक्ट से ज्यादा इसके निगेटिव इंपैक्ट थे, ठीक है। तो इस सब स्पीसीज को ना लाने का पीछे का रीजन यह है कि ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड थे। सेकेंड बात आते हैं, सेकेंड बात समझिए आप लोग, ठीक है। आप बताइए दूसरी रीजन मैं आपको बता दूं, दूसरा रीजन क्या है। ध्यान देंगे कि cheetah एक ऐसे स्पीसीज है, ऐसी प्रजातियां हैं जिनकी बायो मतलब स्पीसीज के तौर पे तौर पे इनकी बायोडाइवर्सिटी क्या है, कम है, यानी इनकी लिस्ट जेनेटिक डाइवर्सिटी है, ध्यान देना है, ठीक है। cheetah की जो डाइवर्सिटी है क्या है, वो है लिस्ट, ध्यान देना है, इनकी लिस्ट जेनेटिक, ठीक है, लिस्ट जेनेटिक डाइवर्सिटी है।
ठीक है, लेस जेनेटिक डाइवर्सिटी मतलब क्या हो गया कि भैया जब इनमें जेनेटिक डाइवर्सिटी ही क्या है, बहुत कम है, यानी बहुत ज्यादा अंतर आपको एशियाटिक और अफ्रीकन cheetah में नहीं देखने को मिलते हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा अंतर आपको एशियाटिक और अफ्रीकन cheetah में देखने को नहीं मिलते हैं। तो एक ये दूसरा रीजन भी था कि भाई एक तो ये ऑलरेडी क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, ठीक है, तो इसको लाना अपने आप में खतरे से खाली नहीं है। और जबकि दूसरा वाला जो हमारे पास ऑप्शन है भैया बहुत सारी जेनेटिक डाइवर्सिटी है ही नहीं cheetah में, तो हम लोग दूसरे का भी चयन कर सकते हैं। ठीक है, तो एक तो ये आपका रीजन हो गया, हम लोगों ने क्या किया, cheetah का चयन किया। देखिए हम लोग ने क्या किया, 2008-9 में, 2008-9 में प्रोजेक्ट cheetah स्टार्ट किया। हम लोगों ने क्या किया, प्रोजेक्ट cheetah स्टार्ट करते हैं। ठीक है, प्रोजेक्ट cheetah क्यों स्टार्ट किया है? ताकि चीतों को उनकी ऐतिहासिक निवास, निवास स्थल, जो उनका हिस्टोरिकल हैबिटेट था, उस हिस्टोरिकल हैबिटेट पे इनको लाके बसाया जा सके, इनके हिस्टोरिकल हैबिटेट पे लाके बसाया जा सके। ठीक है, तो प्रयास तो हम लोगों ने 1917 से स्टार्ट किया, 1970 से स्टार्ट किया। ठीक है, प्रोजेक्ट cheetah हम लोगों ने कब से स्टार्ट किया, 2008-9 से, एग्जैक्ट पूछेगा तो 2009। ठीक है, ध्यान देना, ये हम लोगों ने स्टार्ट किया क्यों, ताकि इनके हिस्टोरिकल हैबिटेट, जो इनकी ऐतिहासिक आवास स्थल है, वहां इनको लाके बसाया जा सके, ध्यान देना है। ठीक है, अब एक चीज समझिए आगे का, ठीक है, आगे की चीज समझिए। ठीक है, अब हिस्ट्री को आगे को समझना है। एक आपकी क्वेश्चन बन क्या सकता है कि हमको पता है कि जब ये चीते, हम लोगों ने क्या किया, ठीक है, हम लोगों ने 20 जुलाई को, ध्यान देना है, 20 जुलाई को नहीं, मोदी जी का बर्थडे शायद 17 सितंबर को पड़ता है, तो 17 सितंबर को, जहां तक मैं समझ पा रहा हूं, आप लोग एक बार इसको क्लियर कर देना, ठीक है। हालांकि मुझे लग रहा है कि 17 सितंबर शायद सही हूं, ठीक है, ध्यान देना है, ठीक है। ये 17 सितंबर का एक बार डेट आप लोग चेक करेंगे, इस चीज को ध्यान देना है। मैं ये होमवर्क भी आप लोग को देता हूं, ठीक है। मोदी जी का बर्थडे का वो दिन था, मुझे याद आ रहा है 17 सितंबर के साथ था, ठीक है। नामीबिया से क्या होते हैं, नामीबिया से 8 चीते भारत लाए जाते हैं, ठीक है। नामीबिया से 8 cheetah, हमको पता है 8 cheetah भारत लाया जाता है। अब जब ये 8 चीते जो भारत लाए जाते हैं, इनमें 5 क्या थी, 5 मादा थी, ठीक है, 5 मादा थी और 3 नर थे, यानी 3 इसमें से पुरुष था, 3 नर थे, ठीक है, 5 मादा थी, 3 नर थे। और इनको छोड़ा कहां गया है, इनको छोड़ा गया है आपके, इनको लाके छोड़ा गया कहां पे, इनको छोड़ा गया kuno national park में, कूनो राष्ट्रीय उद्यान में।
कूनो राष्ट्रीय उद्यान में। अब यहां से कूनो राष्ट्रीय उद्यान में क्यों छोड़ा गया, ठीक है, और कूनो राष्ट्रीय उद्यान का परिचय आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है कि इनको कूनो राष्ट्रीय उद्यान में क्यों छोड़ा गया और कूनो राष्ट्रीय उद्यान का जो परिचय है ये इंपॉर्टेंट होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले कूनो राष्ट्रीय उद्यान का परिचय देख लेते हैं, ठीक है, फिर क्यों कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया ये देख लेंगे, ठीक है, ध्यान देना है। अब समझिए हुआ क्या, ध्यान देना है कि जब भारत नामीबिया से कॉन्ट्रैक्ट करा था कि भाई एक काम करो, एक एमओयू साइन करा था कि भाई हमको क्या करो, हमको आपके कुछ चीते चाहिए, ठीक है, अराउंड हम लोग ने 50 cheetah की डिमांड रखी है, ठीक है। अभी 8 चीते भारत में आ गए। नामीबिया की एक एनजीओ है, उसका है नाम है सीसीएफ, यानी सी से cheetah, सी से कंजर्वेशन और एफ से फंड। तो इसमें भारत और जो इसमें ये एनजीओ है, इसने काफी भूमिका निभाई थी, उसका नाम था, ठीक है, cheetah कंजर्वेशन फंड, यानी सीसीएफ ने भी, ठीक है, cheetah कंजर्वेटिव फर्म जो कि ए फंड, फर्म नहीं फंड, ठीक है, जो कि एक एनजीओ है, इसने भी काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी भारत में cheetah को लाने में, भारत में cheetah को लाने में, ठीक है, ध्यान देना है। अब बात कूनो राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, तो ध्यान देना दोस्त कि कूनो राष्ट्रीय उद्यान को 1981 में, 1981 में इसको स्थापित किया गया, ठीक है। 1981 में क्या हुआ, इसको स्थापित किया गया, और कहां पर, तो बेसिकली मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश का जो श्योपुर जिला है वहां पर ध्यान देना है इसको स्थापित किया गया। तो मैं यहां पे लिख दूं, आपको ध्यान देना है, श्योपुर जिला, श्योपुर डिस्ट्रिक्ट एमपी में इसको, ठीक है, ये है आपका। 1981 में क्या किया, बेसिकली इसको स्थापित किया गया। ध्यान देना कूनो बेसिकली क्या है, कूनो एक लोकल रिवर है, कहां पे, एमपी की आपकी एक लोकल रिवर है, जो कि आपकी चंबल की, ध्यान देना है, जो कि आपकी चंबल की, यहां पे मैं लिख दूं चंबल रिवर की, ध्यान देना है ये क्या है, चंबल रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी, टी आर आई से समझ जाना, ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। कूनो रिवर जो है, कूनो यहां से आर लिख देता हूं, जो कूनो रिवर है ये चंबल रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो कूनो रिवर के आसपास चूंकि इस national park का डेवलपमेंट हुआ है, इसके हम लोग इसको कूनो राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जानते हैं, ध्यान देना। अब देखिए इस नेशनल, इसे national park का दर्जा कब मिला है, तो बहुत जल्दी ही, यानी 2018 में, ध्यान देना है, वर्ष 2018 में, 2018 में जो आपका ये कूनो national park बना है ना, ये 2018 में बना है। यानी national park का दर्जा कूनो को कब दिया गया है, तो कूनो को national park का दर्जा आपको 2018 में, वर्ष 2018 में इसको national park का दर्जा दिया गया। और ये कूनो का जो आपका विकास है ये विंध्य बेल्ट में पड़ता है, ध्यान देना है, जो विंध्याचल की पहाड़ियां हैं, जो विंध्या, विंध्यन हिल्स हैं, उनका सेंट्रल पार्ट लगभग आपका कूनो पड़ता है, ध्यान देना है। तो ये आपके क्या है, विंध्य, जो विंध्य हिल्स है, विंध्या हिल्स है, उसका हिस्सा पड़ता है, उसका बेसिकली क्या है यहाँ पे हम लोग कहते हैं उसका पार्ट इस, उसी का ये विस्तार है या पार्ट है, जो भी बोल दीजिए, ठीक है। तो एक फैक्ट आप लोग ये भी याद कर लेंगे, एक फैक्ट आप लोग ये भी याद कर लेंगे। तो ये बेसिकली परिचय हो गया आपके कूनो राष्ट्रीय उद्यान का। अब बात आती है वाई, क्यों चयन किया गया, वाई क्यों चयन किया गया किस चीज का, Kuno national park, why Kuno NP यानी national park. कि क्यों भारत सरकार ने kuno national park को चयन किया, क्योंकि मामा बहुत अच्छे हैं? नहीं, मामा अच्छे हैं उसमें दो राय नहीं है, लेकिन इसका रीजन ये नहीं है कि कूनो क्यों चयन किया गया, मतलब इसका इसका रीजन ये नहीं है, ध्यान देना है, ठीक है। इसके रीजंस मैं आपको बताता हूं। देखिए एक तो क्या है ना, एक तो ध्यान देना है कि जो भारत में चीतों का ऐतिहासिक स्थल रहा है उसमें आपका एमपी भी रहा है, ठीक है। गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ये सब क्या है, ये सब चीतों के ऐतिहासिक स्थल रहे हैं। यानी चीते क्या यहाँ पे नॉर्मली आपके पूर्व में पाए जाते रहे हैं, तो चीतों का चूंकि निवास स्थान पहले भी क्या है कूनो रहा है, तो इसलिए इनके फिट बैठने की जगह मानी गई कूनो। एक तो रीजन यह था। दूसरा रीजन यह था कि कूनो में ऑलरेडी एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट एशियाई शेरों के पुनर्वास के लिए, एशियाई लायंस, एशियाटिक लायंस के पुनर्वास के लिए कर लिया गया था, ठीक है। तो एक तो पहले इसमें क्या हुआ चुका है कि पहले अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कूनो में पहले किया जा चुका है, पुनर्वास के लिए इन्वेस्टमेंट जो है ऑलरेडी बहुत अच्छा खासा किया जा चुका है। खासतौर पे एशियाटिक जब जान रहा है, जो एशियाटिक लायन का यहाँ पे पुनर्वास किया गया था उसी समय, तो पुनर्वास की समय के लिए जो आवश्यक चीजें हैं वो यहाँ पे ऑलरेडी डेवलप की हैं, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट यहाँ किया जा चुका है। तो चूंकि यहाँ पे ऑलरेडी पुनर्वास के लिए इन्वेस्टमेंट हो चुका था, तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना, इसको अनुकूल बनाना आसान था। ये रिलायबल था कि यहाँ पे पुनर्वास किया जा सकता है, यहाँ पे किसी भी जो एशियाटिक एनिमल्स हैं उनका पुनर्वास किया जा सकता है, ठीक है, ध्यान देना है। सेकेंड रीजन क्या था कि यहां पर ध्यान देना है, जो cheetah है ये आपके ओपन फॉरेस्ट के मुख्य जानवर है, ठीक है, ओपन फॉरेस्ट के मुख्य जानवर है। प्लस ये आपकी जो ग्रास लैंड्स होती हैं, जो आपकी ग्रास लैंड होती हैं, उनके मुख्य जानवर माने जाते हैं। और ये परिस्थितियां, ये इनकी आवासन की जो परिस्थितियां हैं, ये इनकी आवास यानी इनके हैबिटेट से रिलेटेड, ठीक है, हैबिटेट की मीनिंग गलत हो सकती है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हिंदी में आवास। तो इनकी आवास की परिस्थितियां यहाँ पे क्या है, ऑलरेडी विद्यमान थी, इनकी आवास की परिस्थितियां ऑलरेडी यहाँ पे क्या है, विद्यमान थी। तो एक तो ये भी रीजन था कि इनके हैबिटेट का रीजन क्या यहाँ पे ऑलरेडी विद्यमान था। प्लस इनको खाने के लिए जो जानवर चाहिए, ठीक है, इनके शिकार के लिए जो जानवर चाहिए वो एनिमल्स भी यहाँ मौजूद थे, यानी ठीक है वो एनिमल्स भी ऐसे यहाँ पे क्या है, मौजूद थे, ठीक है।
ये भी रीजन था कि चूंकि इनके भोजन और इनके रहने खाने का पूरा बंदोबस्त यहाँ किया गया था, ठीक है, पहले से प्रकृति ने दिया है, इसलिए भी कूनो का चयन किया गया। और मानवीय तौर पर भी हमने पहले यहाँ एशियाटिक लायंस का पुनर्वास करवा चुके हैं, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं, तो एक तो रिलायबल है क्योंकि एशियाटिक लायंस का यहाँ पे पुनर्वास हो चुका है। दूसरी बात क्या दोस्त, दूसरी बात ये, दूसरी बात ये, ठीक है, कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हुआ तो दोबारा खर्च भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान देना है। तो ये बेसिकली रीजन था कि कूनो को क्यों चुना गया, कूनो को क्यों चुना गया, ये चीज हो गया। अच्छा, जब इन आठ चीतों को क्या किया गया, जिसमें से पांच मादा और तीन नर हैं, जब इनको भारत में लाया गया, आप लोगों ने अगर फोटो देखा होगा तो आपको दिखेगा कि भाई फोटो में कि इनके गले में एक पट्टा लगाया गया था, ठीक है, जो कि ध्यान देना एक बेसिकली सैटेलाइट पट्टा था जिसपे GPS VHF basically radio collar लगा गया, लगाया गया था, ठीक है, यानी इनकी गले में एक सैटेलाइट पट्टा बांधा गया था, जीपीएस से कनेक्टेड पट्टा बांधा गया था, जो कि जिसकी खूबी क्या थी, एक तो क्या है कि किसी चीते की निगरानी में बहुत इंपॉर्टेंट रखता, ठीक है, कि भैया व्यक्तिगत रूप से ये cheetah एक्स वाई जेड है, पहचान कर सके, ठीक है, क्योंकि चीते पे, और ठीक है, और पट्टे के हिसाब से आप लोग बता रहे थे कि ये cheetah है, वो नर है, मादा है, ठीक है, इसका नाम एक्स है, उसका नाम वाई है, तो व्यक्तिगत पहचान के लिए जरूरी था। और ये जा कहाँ रहे हैं, ठीक है, इनकी इस वक्त लोकेशन क्या है, इसकी भी निगरानी करना आसान था, क्योंकि जब नामीबिया ने भारत के साथ भारत को भेजा है तो दो एमओयू पे साइन किया है। जिन दो एमओयू पे साइन किया उसका एक एमओयू का नाम है वन्य जीव संरक्षण और दूसरे एमओयू का नाम है, ध्यान देना है, दूसरे एमओयू का नाम है सतत जैव विविधता उपयोग। तो चूंकि हम लोग ऑलरेडी एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत आए हैं, ठीक है, एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत कि भाई हम इनका संरक्षण कर लेंगे, तो हमारा काम है कि इनको संरक्षण देना, ठीक है, इसके लिए इनकी निगरानी जरूरी है, क्योंकि ऑलरेडी क्या है, ये जो एशियाटिक वाले तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, लेकिन जो आपके अफ्रीकी cheetah है ये भी वल्नरेबल है, आईयूसीएन की लिस्ट में ये भी वल्नरेबल है, ठीक है, तो इसलिए इनकी जांच पड़ताल भी क्या थी, जरूरी है, इनकी जांच पड़ताल भी क्या है, जरूरी है, ठीक है। तो नॉर्मली मुझे लगता है कि जितनी भी इनसे रिलेटेड फैक्ट्स होनी चाहिए वो मैंने देख लिया है, ठीक है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपके लिए छोड़ा गया है, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे कि चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगी और आपको समझ में आएंगी। तो अच्छा खासा टॉपिक था, लगभग 25 मिनट की क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है, इस चीज़ को आप लोग देख लेंगे। और मैं कुछ यहाँ पे फैक्चुअली क्वेश्चंस आपको करा देता हूं, ठीक है, factually questions, factual question, factual questions करा देता हूं। फैक्चुअल क्वेश्चन में ध्यान देना है, हमको पता है कि अभी आईसीसी का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है। अभी क्या हुआ है, आईसीसी का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है, ठीक है। और हमको पता है आठवीं, ध्यान देना है, आई आठवीं ICC ICC T twenty world cup हुआ है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है, ठीक है। और इस वर्ल्ड कप को किसने जीता है, इस वर्ल्ड कप को आपके इंग्लैंड ने जीत लिया। किसने जीता है, इंग्लैंड ने जीता है।
और इसका उपविजेता कौन बना है? उपविजेता इसका बना है आपका पाकिस्तान, पाकिस्तान, ठीक है, ध्यान देना। भाग्य भरोसे ये फाइनल क्वालिफाई किया था, लेकिन क्वालिफायर अपने दम पे जीता है और फाइनल पहुंचा है, ठीक है। फिर इंग्लैंड वालों ने इनको हरा दिया है, ठीक है। इस आईसीसी आठवीं आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ने भारतीयों ने तो कप भी नहीं हासिल किया और बहुत ज्यादा उपलब्धि भी नहीं हासिल किया, ध्यान देना है। टूर्नामेंट में एक आपके है कि मैक्सिमम मेडन ओवर किसने करवाया, M A D E N maiden, ठीक है, हिंदी में मेडन ओवर किसने करवाया, ध्यान देना है, तो वो है आपके भूवी, भूवी ने कराया है। कुल तीन ओवर इन्होंने क्या किया है, मेडन फेंका है। एक तो फैक्ट आप लोग ये याद कर लीजिए, कुल तीन ओवर इन्होंने क्या किया है आपका मेडन ओवर फेंका हुआ है, ये चीज दिमाग रखना है, ठीक है। अगला आपको क्या याद करना है, तो अगला याद करना है आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है किसने, ठीक है, ध्यान देना है, वो है किसने सर्वाधिक अर्धशतक लगाए इस, इस, इस मैच में किसने सर्वाधिक अर्धशतक लगाए, तो ध्यान देना है Virat Kohli, Virat Kohli maximum half century भी इन्होंने लगाया है, हाफ सेंचुरी भी इन्होंने लगाया है और मैक्सिमम रन भी इन्होंने ही बनाया है। ये दोनों उपाधि इनके पास है, ठीक है। मैक्सिमम रन भी इन्होंने बनाया है, 296 रन इन्होंने बनाया है, ठीक है। रन कितना बनाया है, तो 296 इन्होंने रन बनाया है, दो सौ छियानवे रन बनाया है। और कितनी हाफ सेंचुरीज मारी है, ध्यान देना है, तो इन्होंने कुल फोर हाफ सेंचुरी मारी है, चार हाफ सेंचुरी मारी है, चार हाफ सेंचुरी मारी है। क्लियर बात, 296 इन्होंने रन बनाया, ध्यान देना है। अच्छा, ये सारी चीजें हो गई। अब देखते हैं कि प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बना है, तो ध्यान देना प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट इंग्लैंड का एक खिलाड़ी है, खिलाड़ी है प्लेयर ऑफ, ठीक है, टूर्नामेंट कौन बना है, तो वो इंग्लैंड का एक खिलाड़ी है, उसका नाम है सैम करन। सैम करन, सैम करन को प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट चुना गया है। सैम करन को क्या चुना गया है, प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट चुना है। इस इन्होंने सबसे बेहतरीन गेंदबाजी अफगानिस्तान में की हुई थी, ठीक है, अफगानिस्तान के मैच में इन्होंने सबसे बेहतरीन गेंदबाजी की हुई थी, ठीक है। ये सारी चीज हो गई आपके लिए। इंग्लैंड पूरे वर्ल्ड कप में केवल एक देश से मैच आ रहा है और वो बहुत टुटफुटिया सा देश था आयरलैंड। आयरलैंड से इसने बस मैच मारा है और किसी से मैच नहीं आ रहा है आयरलैंड के अलावा, ठीक है। अच्छा, ध्यान देना है, आठवां जो आपका ये आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था, इसकी मेजबानी कौन कर रहा था, तो ये हुआ है आपका मैच ऑस्ट्रेलिया में, यानी मेजबानी किसने किया है, तो मेजबानी किया है ऑस्ट्रेलिया ने किया है, यानी मेजबानी भी किसने किया है, ऑस्ट्रेलिया ने किया है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ने इसकी मेजबानी की है। सेमीफाइनल किन किन कंट्रीज ने खेली है, तो आपको पता है कि इंडिया के साथ सेमीफाइनल किसका हुआ है, तो इंडिया के साथ इंग्लैंड का सेमीफाइनल हुआ है, ठीक है। और पाकिस्तान ने क्या किया है, पाकिस्तान ने फाइनल खेला है, यानी पाकिस्तान के साथ सेमीफाइनल हुआ आपका एनजेड यानी न्यूजीलैंड का। तो सेमीफाइनल खेलने वाले कौन कौन से कंट्रीज हो गए, उनका नाम आपको पता चल गया। तो हुआ ऑस्ट्रेलिया में भले है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल के लिए क्वालिफायर नहीं कर पाई, रन रेट से पीछे हो गई थी। अब बताते कि भैया एक काम करो, हमको पता है दोस्त कि जो दसवीं, ध्यान देना है, जो दसवीं ICC T twenty world cup है, जो दसवीं ICC T twenty world cup है, इसकी मेजबानी कौन करने वाले हैं? इसकी मेजबानी इंडिया और श्रीलंका करने वाले हैं। इसकी मेजबानी कौन करने वाले हैं? इंडिया और श्रीलंका। और ये दसवीं ICC T twenty world cup होने का वाली है, ये 2026 में होने वाली है, 2026 में होने वाली है। अब बता दिए दोस्त कि चल भाई मुझे बता दो सर कि नौवीं वाली फिर, क्योंकि ये तो आठवीं है, फिर नौवीं ICC T twenty world cup कहां होने वाला है, इसकी मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी अब तक सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते West Indies, two time West Indies ने वर्ल्ड कप जीता। आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं किस किस वर्ष। तो वेस्ट इंडीज, डब्ल्यू आई से वेस्ट इंडीज प्लस, ध्यान देना है, West Indies plus USA, America के द्वारा इसकी भागीदारी की जाएगी। वेस्ट इंडीज और अमेरिका के द्वारा इसकी भागीदारी की जाएगी, इस चीज को समझना है। वेस्ट इंडीज और अमेरिका संयुक्त रूप से इसकी भागीदारी करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका basically ICC T twenty world cup से रिलेटेड आपकी इंपॉर्टेंट फैक्ट। भारत ने अब तक 2007 में, वर्ष 2007 में, ठीक है, जो पहला first I T twenty world cup था, इसको महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई में जीता हुआ था। उस वक्त अगुवाई कौन कर रहा था? तो साउथ अफ्रीका इसकी अगुवाई करता था, यानी भागीदार देश कौन था? साउथ अफ्रीका था, ठीक है। ये भी फैक्ट आप लोग एक, एक याद कर लीजिए, साउथ अफ्रीका इसका भागीदार देश था। तो इस तरह से आज की करंट अफेयर को हम लोग क्लोज करते हैं। आज की करंट अफेयर की क्लास हम लोग की हो गई। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।